हेलो फ्रेंड, कैसे हो आप सब लोग? फ्रेंड, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर। फ्रेंड, आज की मेरी यह वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि फ्रेंड आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे पता करें कि कंपनी वाले पैसे जमा कर भी रहे हैं या नहीं। इसलिए फ्रेंड वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करें और वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें, क्योंकि यह वीडियो आपके लिए आगे बहुत ही ज़रूरी होने वाली है। फ्रेंड, काफ़ी सारे मेंबर को पता ही नहीं होता है कि कंपनी पैसे जमा कर भी रही है या फिर नहीं, क्योंकि उनके नंबर पर मैसेज भी नहीं आता है और फिर वो कंपनी में बात करते हैं या फिर एचआर से, तो उन्हें जवाब दिया जाता है कि पैसे जमा हो रहे हैं हर महीने, लेकिन पीएफ से अपडेट नहीं हुए हैं और मेंबर कंपनी से कोई प्रूफ भी नहीं मांग सकते। और अगर कंपनी वाले पैसे जमा करते हैं तो 24 घंटे बाद पेमेंट पीएफ में अपडेट होती है और अपडेट होने के बाद जितने भी पीएफ मेंबर हैं उन सभी के मोबाइल पर मैसेज आना शुरू हो जाते हैं। फ्रेंड, यहाँ पर आप एक मैसेज देख सकते हैं, इस तरीके का मैसेज आता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि लिखा हुआ है कंट्रीब्यूशन ऑफ रेट सात सौ तिरासी फॉर ड्यू मंथ सितंबर तेईस हैज़ बीन रिसिप्ट। मतलब सितंबर तेईस की पेमेंट जो कि सात सौ तिरासी रुपये है वो हमें रिसीव हो चुकी है। तो फ्रेंड, ऐसा मैसेज सभी के नंबर पे आता है अगर कंपनी वाले पैसे जमा करते हैं तो। अगर फ्रेंड कंपनी वाले झूठ बोलते हैं तो आप आसानी से चेक कर सकते हैं कि कंपनी वाले पैसे जमा कर भी रहे हैं या नहीं। तो चलिए फ्रेंड, अब मैं आपको बताता हूँ वो भी स्टेप बाय स्टेप कि कैसे चेक करें। फ्रेंड, सबसे पहले हम गूगल पर E P F O establishment search type करके यहाँ नीचे इस ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। उसके बाद आपके सामने नया इंटरफेस ओपन हो जाएगा। यहाँ पर देखिए आपको दो ऑप्शन दिखाई देंगे, पहला तो नेम ऑफ एस्टैब्लिशमेंट और दूसरा कोड नंबर। अगर आपके पास कंपनी का कोड नंबर भी है तो आप उससे भी पता कर सकते हैं। कोड नंबर तो बहुत से कम मेंबरों को पता होता है, लेकिन कंपनी का नाम तो सबको ही पता होता है। तो यहाँ पर हम कंपनी का नाम टाइप कर देंगे। उसके बाद नीचे कैप्चा कोड टाइप कर देंगे। फिर यहाँ सर्च पर क्लिक कर देंगे। फिर आपको कुछ सेकंड का वेट करना पड़ेगा। उसके बाद यहाँ पर उस कंपनी की पूरी डिटेल्स आ जाएगी, कंपनी का पीएफ कोड नंबर, नाम, एड्रेस और पीएफ ऑफिस कौन सा है। फिर यहाँ हम एक्शन के नीचे view details oblique view report पर क्लिक कर देंगे। फिर आपको कुछ सेकंड का वेट करना पड़ेगा। फ्रेंड, उसके बाद आपके सामने कंपनी की पूरी हिस्ट्री आ जाएगी। कंपनी ने काम कब से स्टार्ट किया, कंपनी में क्या काम होता है, कंपनी का पैन नंबर और कंपनी का पूरा एड्रेस और पीएफ ऑफिस का पूरा एड्रेस यहाँ पर आ जाएगा।
उसके बाद यहाँ पर हम व्यू पेमेंट डिटेल्स पर क्लिक कर देंगे। फ्रेंड, उसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं पीएफ चालान का TRN number, date of credit, company ने कब पेमेंट करी और कौन सी डेट और टाइम, वो सारी चीज़ें आप यहाँ पर देख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर आगे अमाउंट और वेज मंथ, कौन से मंथ की पेमेंट करी है। फिर यहाँ लास्ट में नंबर ऑफ़ एम्प्लॉय कि किस मंथ में कितने एम्प्लॉय काम करते थे। उसके बाद जैसे आप नीचे आओगे तो यहाँ पर आपको पेज दिखाई देंगे। आप किसी नंबर पे भी क्लिक करोगे तो आपको यहाँ पर हर मंथ के आपको चलान दिखाई दे जाएंगे। फ्रेंड, यहाँ पर हम लास्ट में पेज नंबर नाइन पर क्लिक कर देंगे। फ्रेंड, देखिए इस कंपनी ने अक्टूबर तेईस तक पेमेंट जमा कर रखी है। उसके बाद आप यहाँ पर एक्सेल में भी डाउनलोड कर सकते हैं और आपको अगर एम्प्लॉय के नाम जानने हो तो यहाँ पर आप नंबर ऑफ़ एम्प्लॉय के नीचे यहाँ पर क्लिक कर देंगे, जिस मंथ में भी हमें देखना हो। उसके बाद उस मंथ में कितने एम्प्लॉय है उन सब के यहाँ पर नाम आ जाएंगे। फ्रेंड, ऐसे आप इंडिया में किसी भी कंपनी की पेमेंट की जानकारी ले सकते हैं, वो भी कंपनी के नाम से और बिना बताए। आप खुद ही चेक कर सकते हैं कि कंपनी ने कहाँ तक पीएफ में पैसे जमा करे हैं या नहीं। तो फ्रेंड, I hope कि आप सारी जानकारी अच्छे से समझ गए होंगे। फ्रेंड, अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और साथ में बेल आइकॉन, जिससे मैं आगे भी आपके लिए इसी तरह की नई नई वीडियो लाता रहूँ। और फ्रेंड, अगर आपको पीएफ या ईएसआई में किसी भी काम में कोई प्रॉब्लम आ रही है तो आप मुझे कमेंट्स कर सकते हैं या फिर मुझे मेल भी कर सकते हैं। मेरी मेल आईडी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी।